नमस्कार दोस्तों, भारत की फाइनेंस मिनिस्टर आदरणीय Nirmala Sitharaman Ji का हम लोगों ने सुना है सीए एना सेबेस्टियन के केस पे उनको क्या बोलना हुआ। इस पे पूरा एनालिसिस वीडियो रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सब चीज़ को कॉल आउट करना और बताना और एनालिसिस करना कि where it comes from and what is what ails India thought process level पे। तो ध्यान से सुनना और शेयर करना। पहले मैडम ने क्या बोला ताकि उसको अंग्रेजी ढंग से पढ़ लें, क्योंकि बोलने में क्या होता है ना, कहीं आउट ऑफ वो ना कॉन्टेक्स्ट हो जाए। तो referring to 26 year old CA Anna Perayil's death due to overwork, Finance Minister Nirmala Sitharaman said, whatever you study and the job you do, you should have inner strength to handle that pressure. See, she said this inner strength can only be achieved through div- divinity, divinity, divinity. Educational institutions should bring in divinity and spirituality, then our children get the inner strength. Okay जी, ये बोला है। तो सबसे पहले तो बोलना चाहते हैं कि इनर स्ट्रेंथ नहीं है हमारे बच्चों में, एक ये चीज़ बोल रही हैं। दूसरी बोल रही है इनर स्ट्रेंथ डिवाइन होकर आएगी। डिवाइन वर्ड आप सुन रहे हैं, बड़ा पहले भी सुना लग रहा है नाम डिवाइन, कोई और भी डिवाइन है शायद। मैडम का डिवाइनिटी में विश्वास बहुत ज़्यादा है और वो होना चाहिए, क्योंकि जिस इंसान ने कोई इलेक्शन जीतना तो दूर लड़ा भी नहीं, कॉलेज का, यूनिवर्सिटी का, गली मोहल्लों का क्या होता है, कॉर्पोरेट वाला, कुछ एमएलए कुछ नहीं, और वो सीधा फाइनेंस मिनिस्टर हैं देश के और सबसे ज़्यादा सर्विंग फाइनेंस मिनिस्टर रहेंगी, सारे रिकॉर्ड तोड़ देंगे। तो भाई इस पोस्ट में तो डिवाइन ही पहुंचा सकता है। अब वो कह रही हैं कि मैंने तो इतना यकीन किया है डिवाइन उस पर, आप लोग भी ऐसे इस रास्ते आ जाएं। पर मैडम, मैं यहाँ पे मैं एक एस्ट्रोलॉजर भी हूँ, मुझे पता है कई लोगों को सहारा मिलके लोग पहुँच जाते हैं यहाँ पे, लेकिन हर आदमी ऐसी कुंडली लेके नहीं बैठा। शनि का काम भी करना है, नॉर्मल लोगों को काम धंधे करने पड़ेंगे। Everybody is not so lucky. This is that equivalent of saying that if they can't have breads, they can't eat breads, why they don't eat cakes. ये चीज़ इतना उपहास है, अगर किसी के पास इतना मेडिटेशन और ये सब का टाइम है तो फिर वो मरे ही क्यों? सांस लेने की फुर्सत कहते हैं ना नहीं है, खाना खाने की फुर्सत नहीं है, हाइजीन मेंटेन करने की फुर्सत नहीं है, ये टॉक्सिक वर्क प्लेस हो गया है। But this comes lack of empathy and sympathy from इतने बड़े नेता in the government. This is when Nirmala Nirmala ji speaks, it is the government speaking. There is nothing big more than Nirmala ji other than Amit Shah ji and Modi ji. Modi ji तो अपने 18 घंटे मैं सोता नहीं हूं वो बता रखा, और ये कह रहे स्ट्रेंथ होनी चाहिए नहीं तो मर जाओगे। चार्ल्स डार्विन की थ्योरी नहीं पढ़ी तुमने, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। ये lack of empathy sympathy comes from ignorance, ignorance comes from arrogance, and there is arrogance on the face. Every time Nirmala Sitharaman ji opens uh, this thing for saying anything like that, अपना मुंह से जब बोलते हैं, बीजेपी के पाँच लाख वोट्स कम हो जाते हैं। और ये कम होते हैं नॉर्थ इंडिया से, क्योंकि साउथ इंडिया में तो वोट ही नहीं है। साउथ इंडिया में से कम नहीं होते, वहाँ तो है ही नहीं। साउथ इंडियंस तो हमारे बहुत समझदार और वाइज हैं। फाइनेंस मिनिस्टर मैडम का हर जगह कोई चीज़ इशू रेज हो तो उनका पैटर्न देखो, मैं बताऊंगा नहीं, बीजेपी के अंदर रन करता है, बीजेपी की जो महिला नेता है उनमें तो डेफिनेटली रन करता है। एग्जाम्पल देके बताऊंगा। महंगाई है, I don't eat onions and you are like oh my god you don't eat onions. अभी जीएसटी की बात हुई थी कोयम्बतूर में, वहां पर एक बड़े व्यापारी जो 100 करोड़ से ज़्यादा रेवेन्यू और कोयम्बतूर की मानी हुई वो ईटरी चेन रन करते हैं, और उनने एक बड़ा प्रैक्टिकल स्वभाव पूछा और थोड़ा जिसे कहते हैं ना सरलता से मजाक से कर लो तो टेंशन नहीं होती, कि मैडम ये क्रीम पे जीएसटी अलग है और बन पे अलग है और उसको ऐसे डाल के देते हैं तो पता नहीं चलता जीएसटी का क्या है और ये जीएसटी का रायता फैला हुआ है और इसको ठीक कर दें। वो उसके बाद हमने देखा हाथ जोड़ के माफी मांगनी पड़ी, माफी मांगो इतना ज्यादा, मतलब एक इंसान डेमोक्रेसी में अपनी वॉइस भी रेज नहीं कर सकता तो कौन सी मीटिंग करते हैं। Smriti Irani ji was a case in point, पर उनको तो लोकसभा में हरा के बिठा दिया गया। मेंस्ट्रुअल साइकिल की जब बात हुई थी पार्लियामेंट में, what did Smriti Irani say? I am a woman and I understand, तुम मेन क्या कर रहे हो, कुछ नहीं होता, कोई छुट्टी नहीं चाहिए। I really wanted to know the age, and वो बहुत पर्सनल हो जाता है, मुझे पता है। Yes there was a time जब आप उससे थे, but what was the age? अब क्या एज है आपका? दिल आपको अगर वो इशू नहीं है तो किसी महिला को इशू नहीं है। ये इस त, उनको तो हाशिए पे बिठा दिया गया जनता ने, पर निर्मला जी को तो बिठाया नहीं जा सकता। राज्यसभा मोदी जी चूज करेंगे। क्यों चूज करेंगे? क्योंकि एक प्लम पोस्ट पे गद्दावर नेता बैठ जाए नितिन गडकरी जैसा तो यहाँ से डोलने लग जाता है। साउथ इंडिया से रिप्रेजेंटेशन देना है। निर्मला जी के पास दो क्वालिफिकेशन है, साउथ इंडियन एंड दूसरा महिला, तो वो दोनों चीज टिक हो जाती है और फाइनेंस मिनिस्ट्री में। अदरवाइज नॉलेज ऑफ फाइनेंस कैसे है, जब भी कुछ इन्फ्लेशन क्या है, इन्फ्लेशन बोलो तो मैं अनियन नहीं खाती, अब ये तो उनके डिपार्टमेंट से लिंक्ड भी नहीं था। इंडिया का लेबर मिनिस्टर कौन है, गूगल करना पड़ेगा, एम से नाम स्टार्ट होता है, ये नहीं पता इंडिया। आप लोगों को अगर पता है तो लिख दो, सच सच नहीं पता। एंड आपको अगर इंडिया का लेबर मिनिस्टर नहीं पता तो ये आपकी गलती नहीं है, वो कुछ कर ही नहीं रहे कि पता चले, कुछ कर, कहीं दिख ही नहीं रहे, नहीं तो पता चल जाए ना, कहीं दिखे कुछ बोले तो। गूगल करने से पता चलेगा इंडिया का लेबर मिनिस्टर कौन है और क्या संज्ञान लिया जा रहा है। हर जगह जहां कुछ आए तो जनता पे डाल दो, तुम तुम ही स्ट्रांग नहीं हो, तुम ही स्ट्रांग बन जाओ। ये इतनी एरोगेंस भुगतनी पड़ेगी इंडियंस को श्योर शॉट फॉर नेक्स्ट चार साल नौ महीने। भाई तैयार हो जाओ। हर तरहाई तरहाई मच रही है, बीजेपी के भक्त भी और अंधभक्त भी अब अति हो रखी है। भुवनेश्वर वाला इंसिडेंट देख लो, उसमें भी लोग लिख रहे हैं, जो वीडियो डला था कि भाई ये तो अति कर रहे हैं यार, ये लोग तो बहुत अति हो गई यार, ये क्या है यार, ये क्या है। हर चीज में आके बोलना कि ये तो कुछ है ही नहीं। वहीं Shashi Tharoor ji, Rahul Gandhi, they are saying the right words कि let's get a private member bill. एक तो सरकार को ये समझ नहीं ये होता कि अगर देश में कोई चीज गलत हो जाए तो उसको जाके बोलो हाँ ये गलत है और हम ठीक करेंगे, तो उनकी क्लैपिंग हुई, वो बोलते गलत है ही नहीं, ये तो तुम ही तुच्छ लोग हो, वीक लोग हो। बजाय ठीक करने के कोई चीज को, उस चीज को ही बोल दो कि ये तो तुम्हारी ही कमी है, एंड डिवाइन बन जाओ सारे के सारे, सारे के सारे डिवाइन बन जाओ। ये बीजेपी में कितना लैक ऑफ टैलेंट सोच का और बोलने का है। हम लोग ही इससे अच्छा बोल लेते हैं नॉर्मल यूट्यूबर्स, और इनके बोलने पे कोई चेक ही नहीं है। अब तो ऐसा हो गया कि इनको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कि यार अब तो हम आगे हैं, साढ़े चार साल तो देश की जनता की छाती पे राज करेंगे, रोते रहो, और बाकी कुछ कुछ से बोल देंगे आएगा तो मोदी ही। अभी इलेक्शन से पता चल जाएगा क्या होगा। एंड यहाँ पे आरएसएस वाले हैं, बीजेपी के बाकी जो सेंसिटिव लोग हैं वो तो बोल सकते हैं, या मुंह ही नहीं खुलता किसी का कि जी हमारी, अब वो एक्सप्लेनेशन अभी कोई एक आधा लिख देगा कमेंट सेक्शन में, नहीं उनने तो इस आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। अरे आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट क्या होता है, आपको पता है देश में क्या चल रहा है, उसके रेलिवेंस में तो आप बोल रहे हो। नहीं वो वहां पे कुछ इनॉग्रेट करने गए थे, स्कूल में डिविनिटी सिखा देंगे, डिविनिटी कोई इंजेक्शन है क्या है? दिया ठक से स्पिरिचुअल बन गए, अब स्ट्रांग बन गए। किसके लिए? ये विदेशी कंपनियों के लिए 18-18 घंटे काम करने के लिए। यही वो विदेशी कंपनी अर्न्स्ट एंड यंग जर्मनी में देखो कितने घंटे काम करती है, यूरोप में कितने घंटे काम करती है, और यहां खून नहीं चूस रही, आत्मा भी चूस रही है इंडियंस की।
लेकिन यहाँ हमारे बोलेंगे आत्मा चुसवाने के लिए आत्मा को थोड़ा स्ट्रांग करें, मेडिटेशन करें। मेडिटेशन पे भी एक वीडियो ड्यू है, ये मेरे शायद अलग चैनल पे आए, ये भी मैं बताऊंगा। अपनी आत्मा को और स्ट्रांग करें, अपनी और चूस ली तो और अंदर से वो करें, एंड आके लीडर बोल जाता है। ये नेताओं का कोई काम नहीं है देश में, काम तो बाकी लोग करते हैं। प्रधानमंत्री चेंज हो जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फाइनेंस मिनिस्टर चेंज होते रहते हैं, असली काम तो सफाई वाले कर रहे हैं। सफाई वाले आपके देश में आ, किसी शहर में पाँच दिन की स्ट्राइक पे चले जाएं तो पता चल जाएगा क्या होगा। और यहाँ पे मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर कितने बदल लो, कोई जनता की लाइफ में फ़र्क नहीं पड़ता। इनका फिर काम क्या है? काम यही है देश में मैसेजिंग देना, माहौल को सही करना, ताकि वो इकोसिस्टम ठीक रहे, ताकि कोई गलत मैसेजिंग ना ले जाए। अब जब निर्मला जी ने बोल दिया है तो वो आत्मा चूसने वाला घटिया धूर्त बेकार बॉस क्या बोलेगा? जा डिविनिटी लेकर आ, मेडिटेशन, स्पिरिचुअलिटी, तीन बजे उठाकर एक बजे सोया कर, ब्रह्म मुहूर्त में मेडिटेशन करो, निर्मला जी ने बोला है, हो गया। जब स्मृति ईरानी ने जी ने, जो कि एक महिला हैं, सांसद हैं, मंत्री थी, चाइल्ड वुमन वाली ही मंत्री थी, जब उनने लोकसभा से ये बोला कि कुछ नहीं होता, मेंस्ट्रुअल साइकिल में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, तो जो एक महिला जो जर्नलिस्ट हो, जिसको उसका एडिटर फील्ड में जाने के लिए बोल रहा है और उसका पहला दिन है मेंस्ट्रुअल साइकिल का और वो कुछ बोलना चाहती है कि मुझे मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स आ रहे हैं या आज रहने दूँ, आज वर्क फ्रॉम होम कर लूँ, एक दिन छुट्टी, वो कहेगी कुछ होता ही नहीं है, ये देख, ऐसे करके कोई भी अखबार ऐसे दिखा देगी, ये देख अखबार में मैडम ने बोला, ऐसे दिखा देगी, ऐसे। अभी भी यूट्यूब, अभी भी आप गूगल कर लो तो स्टेटमेंट निकलेगी स्मृति जी की। ये एरोगेंस तभी कहते हैं ना, महिला ही महिला की दुश्मन दिख रही है। तो एक महिला, उसके लिए सारे पुरुष, हाँ हम पुरुष हैं, शशि थरूर पुरुष, तभी मैं कह, ये कहना कोई गलत नहीं होगा, कोई महिला खड़ी हुई नहीं दिख रही, अद, मतलब इन अ पोजीशन। वैसे तो बोल रहे हैं लोग, मैं क्यों बोलूं कि ए, महिलाएं जो नॉर्मल नौकरी करती हैं, everybody is there, but any महिला which has gone, who has gone into the position, वो एक पता नहीं क्या आदमियों से भी बड़ा आदमी बन के और स्ट्रांग बन के दिखाना है कि नहीं ऐसे कुछ नहीं होता, हम पहुंच गए। फिर आद... और जो जीएसटी पे सवाल पूछ लो तो फिर माफी मांगनी पड़ेगी। हर चीज में भय क्यों है? मुंह खोलते ही डर लगता है हर जगह। तो तेरे को, हाँ मेरे को डर लगता है जी, मुझे लोग लिख देते हैं you are brave brave, भाई मत लिखा करो ब्रेव, मत करा करो तारीफ। कई बार तो डर भी लगता है कहीं ज़्यादा ही वजह, क्यों मेरे को कौन से वोट जीतने हैं, मेरे को नहीं वोट जीतने। पर कई बार क्या होता है, आप एक सच के बिना रह नहीं सकते, क्योंकि ऐसा लगता है क्या सारे इस देश को छोड़ के चले जाएं।
ये नमस्कार दोस्तों जो मैं करता हूँ, ये मैं तो दुबई में बैठ के कर सकता हूँ, यही बातें। एक वो भाई है ना अपना जर्मनी से तो नमस्कार दोस्तों कर रहा, कर ही रहा है वो। ये सोफ़ा कहीं मर्जी हो तो भी नमस्कार दोस्तों हो जाएगी, क्या फ़र्क पड़ता है। आज ये हिंदुस्तान में है तो यहाँ मॉरल अथॉरिटी तो है एटलीस्ट बोलने की, क्योंकि हम भी भुगत रहे हैं। तो नहीं तो पर बाहर सारे चले जाएं तो फिर देश को कौन संभालेगा? सारे दिमाग वाले और पैसे वाले देश छोड़ के चले जाए तो इंडिया अफ्रीका के देशों से नीचे चला जाएगा, चला जाएगा या नहीं चला जाएगा बता दो, in terms of GDP per capita and the potential. पर ये हरकतें तो ऐसी ही हो रही हैं, हरकतें ऐसी हो रही हैं, जो आदमी मुंह खोले सॉरी मांगो, कोई पीछे पड़ जाए, डर लगता है। पहले तो नहीं लगता था इतना, लेकिन वो यार हम वो सौ करोड़ का महीने का जिसका टर्नओवर है उससे बोटी पार्टी तो नहीं है ना यूट्यूबर्स, कोई भी नहीं है इतना। यूट्यूब पे कोई कमाए तो यूट्यूब पे क्यों बैठे, कहीं और ही जाए। पर वो भाई साहब ऐसे खड़े हुए हैं ऐसे करके, बाकी वो कितनी साउथ इंडियन प्राइड हर्ट होती होगी, मैं ये कहता हूँ। बीजेपी का वैसे ही सुपड़ा साफ है तमिलनाडु में, अब तो स्टैंप लगा देते हैं जा जाके। ये जब मुझे तो मैं तो हैरान हूँ जी। लास्ट टाइम एक मुंबई में एक स्टॉक ब्रोकर ने पूछा था कि मैडम आ, ये ब्रोकरेज इतनी काट देते हो, टैक्स इतने काट देते हो, ये लेते हो, सबसे ज़्यादा पैसा तो आप ही ले जाते हो, ठीक है। तो स्लीपिंग पार्टनर वाला स्टेट स्टेटमेंट याद है गवर्नमेंट का, याद है आपको वाला? वहाँ पे भी ऐसे हंस दिया, कोई जवाब नहीं है कहीं, कोई जब जवाब ही नहीं है या देना ही नहीं है और सवालों पे लोगों से माफ़ी मंगवानी है, तो मैं ये कहता हूं बहिष्कार कर देना चाहिए सारी मीटिंग्स का लोगों को, कोई भी जाके कुछ बोल ही नहीं सकते। एवरी टाइम जाएंगे तो लोग आएंगे बोलेंगे तो फिर क्यों बोल दिया तूने? हमने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखी हैं, ऐसे डांट देती हैं अगर जर्नलिस्ट को सवाल पूछे, do you think the budget was not good? Yes, it was not good, it was bad. What was bad in it? What was good in it? What was good in it? इतना इंटिमिडेटिंग बिहेवियर, इतना इंटिमिडेटिंग, इतना डराना। अरे देश हमारा नहीं है क्या? हम इतने डरेंगे हर जगह ज्यादा डर गए फाइनेंस मिनिस्टर। अरे टैक्स ले रहे हो इतना ज्यादा, और क्या लोगे, और क्या ज, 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 मतलब वो कर, करोगे किसी का? और वोट करो, आएगा तो मोदी, ई बार है स्वाद सबने, और रोज आके बताएंगे बहुत बढ़िया काम, क्लैपिंग। तो क्या राहुल गांधी को लिया है? <laughs> अब ये बोलने भी बंद हो गए। मैं यूं कहूं किसने लिया हो, मन्ना बना दो फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है। मैं कम से कम कुछ जानता हूं, टैलेंटेड हूं, नहीं हूं, ये मुंह तो नहीं खोलूंगा इसे, कुछ अच्छा ही बोलूंगा, कुछ अच्छा ही फीलिंग दूंगा देश को, देश मुस्कुराएगा ही सही। कोई मेरे को यूं नहीं कहेगा कि तू तो बोलना नहीं ना देता और एरोगेंट भी है। लोगों की बात तो सुन लेंगे, काम तो आईएएस ने करना है, काम सेक्रेटरी ने करना है।
ये नेता तो अब थोड़े पढ़े लिखे हो गए, आज से तीस साल चालीस साल पहले तो आपको पता ही था क्या है, तो भी चलता था देश। तब ये ज़्यादा बात सुनते थे नेता, जब इनके, क्योंकि वो ज़मीन से जुड़े नेता थे। यहाँ तो पता ही नहीं है जी, पता ही नहीं है, हर चीज़ में कुछ भी बोल दो। ये बीजेपी में कोई है नहीं कि चेक करने वाला कि ये ख़त्म होना है क्या पार्टी को। दो सौ मैं तो चाहता हूँ बीजेपी बहुत अच्छा करे। बोले तू गजब आदमी है यार, तू ये इनको ऐसे बोल देता है, तो we thought that क्यों Nirmala Sitharaman ji is not BJP, even Modi ji is not BJP है। They are just, it is like you love Indian cricket team, then Rohit Sharma is not Indian cricket team, Surya Kumar Yadav is not Indian cricket team, Virat Kohli is not Indian cricket team, because Indian cricket team is changing all the time, जो पावर में जो उसमें खेलता है। तो बीजेपी भी ऐसी है। बीजेपी में कुछ कहीं वेर is Rudy, Rajiv Pratap Rudy दिखते भी नहीं। जिसका दिमाग बुद्धि विवेक चेतना चलती है बची हुई है वो तो दिखता भी नहीं। रील मिनिस्टर बने हुए हैं सारे के सारे, और सारे के सारे अब जहां मूल खोलते हैं वहीं ट्रोल होते हैं। हम तो नहीं करना चाहते भाई, आदरणीय मिनिस्टर है, हमने तो अच्छा लगे ना कोई अच्छी चीज़ लेकर आए। Flip flop flip flop, indexation cost हटा दी, अब लगा दी, अब वहां से डेट से लगा दी, अब लगा दी। हमारे जैसे जो एक्सपर्ट है Real Estate में भी एक्सपर्ट ही हैं, दिमाग की दही होती है कि यार इसका क्या इफेक्ट का इफेक्ट क्या होगा, हायर ऑर्डर थिंकिंग ही तेल लेने, कुछ नहीं समझ में आता क्या, कुछ भी कर देते हैं। अब डायरेक्ट टैक्स कोड आएगा उसमें कुछ खोल देंगे, हाँ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को बढ़ा दो पर टैक्स को कम करो। लोगों को यूं ही नहीं समझ में आता कि रोएं हंसे दुखी हो ट्रोल करें, यूं यही कॉमेडी चल रही है देश की। सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये है कि एक तरफा ही नहीं हुआ जाता, हंसे रोए, ठीक है, एग्जैस्परेट हो जाए, ठीक है, क्या हो जाए पता ही नहीं, कौन से इमोशन है पता ही नहीं, पर इतना पता है कि भाई साहब ये ठीक नहीं हो रहा। जैसे कहते हैं ना भाई साहब, भाई साहब ये ठीक नहीं हो रहा, ये ठीक, इतना तो सबको पता है कि ये ठीक नहीं हो रहा। कंफ्यूज आ चुके हैं ये लोग सारे के सारे, यूं ही नहीं पता कि सेंटिमेंट कहाँ जा रहा है। वो CA Anna का केस जस्ट इमेजिन करो, उस माँ का दर्द, उस माँ ने अगर वो ईमेल नहीं लिखा होता जो कि ऑलमोस्ट दो महीने बाद लिखा गया, क्या उसकी, मैं तो कहूँगा शहादत है उस बच्ची की, और उस माँ को नमन है कि वो शायद बाकी बच्चियों को और बच्चों को इस वर्क स्ट्रेस और डेथ से शायद आज़ादी मिल जाए अगर ये पार्लियामेंट में डिबेट हो जाए। पर इनका क्या है, डिवाइन बन जाओ, डिवाइन, एक वो बायोलॉजिकल नहीं है, वो हमारे एक ये डिविनिटी में पहुंच रखे हैं भाई, तुक्के लग रखे हैं। और जब घने तुक्के लग जाए ना जीवन में, हमारे भी तुक्के लग रहे हैं, यूट्यूब पे लोग सुन लें बात, कि मैं आके सबने आपने शेम कर दूं, हे क्यों नौकरी पे जाते हो, सब आके नमस्कार दोस्तों। अबे ऐसे नहीं होता, तुक्के लग जाते हैं, किसी ने किसी ने कोई बैठ जाए किसी की ज़बान पे किसी टाइम पे कोई सरस्वती जी का वो हो जाए तो उसका thank you करना चाहिए, हमें तो आता है करना, पर दूसरों को बोलता तुम भी कर लो। सबसे सब नहीं होता जी, हमसे नहीं होता।
नहीं नहीं बहुत काम होते, पर एम्पैथी तो होनी चाहिए। अगर हमारे जैसे आम इंसान जो किसी संवैधानिक पद पे नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे नहीं है, if we our heart can you know beat for the common man, for fellow common man, for some बेटी, सम जगह, ठीक है, और एक कॉन्सेंटस सिटीजन की तरफ बिहेव करना चाहते हैं आप लोग सब्सक्राइबर्स भी, तो ये नेताओं का क्या हो गया है यार? इतनी एरोगेंस, एरोगेंस से इग्नोरेंस, इग्नोरेंस से lack of empathy, sympathy and understanding, ये क्या है? ये क्या वो है कि eat eat the cake, it is equivalent of that, eat the cake if you don't have bread. सुसु जाने का टाइम नहीं है यहाँ पे, डिवाइनिटी इवोक कर लो, गजब है। फिर जीएसटी कौन पे करेगा? टैक्स दोगुना लगान कौन देगा? पैसे कहाँ से आएंगे? इकोनॉमी कैसे चलेगी? सभी डिवाइन होके बैठ जाते हैं। Just because divinity is helped, because मैं तो हैरान हूँ जी, अब ये गवर्नमेंट डिवाइन भरोसे ही चल रही है। इंडिया तो खैर राम भरोसे चलता ही है, पर वो राम जी का भी आदर नहीं हो रहा है। हम तो याद आ गया मुझे, जय श्री राम, इनने तो कर बोलना बंद कर दिया है, बीजेपी ने तो बोलना बंद कर दिया ना, को बोलता ही नहीं, श्री राम जी को भूल गए। जो राम को लाए हैं उनको लाना है, कहाँ गए वो? तो जनता का काम है क्वेश्चन करना जो सत्ता में है, जहां भी सत्ता परेशान करती है, जब सत्ता चेंज होगी तो जो चेंज होगी उसको क्वेश्चन किया जाएगा। क्लास में जो क्लास मॉनिटर है उसी उसी से ही तो क्वेश्चन करे जाएंगे कि वो फेयर है। जो बच्चा पीछे बैठा हुआ है लास्ट बेंच पे, जिसकी लास्ट टाइम मॉनिटर था, उसको बिठा दिया, उसका सब कुछ कर करा के, उससे अब उससे क्या करेंगे? जनता मालिक है, और मालिक जो नौकर बैठा है पोजीशन पे नौकरी के लिए, जो सेवक है, प्रधान सेवक ही सही, उससे सवाल पूछे जाएंगे। एंड ये इंडिया में क्या भाइयों बहनों टॉक्सिक वर्क कल्चर हो नहीं रखा, छोड़ छोड़ इससे अच्छा है तो अगर इतना ही है तो बाहर ही चले जाओ यार। बाहर क्या है, झाड़ू पोछा बर्तन करना पड़ जाएगा ज़्यादा ज़्यादा, ठीक है, ऐसे कोलैप्स तो नहीं करोगे जैसे यहाँ हो रखा है। ये कौन आकर आप लोगों को, ये ये हमारा कलेक्टिव देश है जी। अब there was a time three four years back मैं सोचता था politics is a dirty place, जैसे एक आम आदमी सोचता है, and we should keep doing our work, ठीक है, एंड क्या फ़र्क पड़ता है भैया। अब तो ये घर में घुस गए हैं politicians, whatever they do and say it affects your life, तो we have to give it back. We have, and how can we now run away? If we don't consume politics correctly, politics will consume us, खा जाएगी पॉलिटिक्स। इसलिए हमें पॉलिटिक्स को खाना है, हमें थोड़ा सा दबंग बनना है जनता को। अब वो नहीं है कि I don't want to talk, नहीं छोड़ो छोड़ो ये बातें, सारे पॉलिटिशियन एक जैसे होते हैं।
ये तुम्हें इफेक्ट कर रहे हैं, इनका मुंह खुलता है एंड तुम्हारी लाइफ इफेक्ट होती है, बिकॉज अब ये उस जोन में जा चुके हैं एंड इट अफेक्ट्स। एंड अगर एक इडियोटिक आइडियाज जो फ्लोट राउंड करते हैं उनको टाइम पे कॉल आउट ना करा जाए तो वो सारे यही लोग बनाएंगे, देश चलाने वाले आ जाएंगे और इन्हीं का होगा। जो सबसे ज़्यादा इडियोटिक आइडिया लेके होगा वही ऊपर जा रहे हैं। नॉर्थ इंडिया में तो ये हो, हो ही रहा है, पता नहीं कब बुद्धि आएगी। साउथ इंडिया में तो बुद्धि है और बहुत तेज बुद्धि है, तभी तो देखो इतना एक बीजेपी जो रिलीजन और डिवाइनिटी की बात करती है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ होती है रिलीजन, लेकिन जो रिलीजन साउथ में नहीं है क्या? जितने साउथ में मंदिर है और साउथ में रिलीजन है उतना नॉर्थ में नहीं है। लेकिन ना तेलंगाना में इनकी गवर्नमेंट है, ना आंध्रा में इनकी गवर्नमेंट है, कर्नाटका में इनकी गवर्नमेंट नहीं है, केरल में इनकी गवर्नमेंट नहीं है और ना ही तमिलनाडु में। सुपड़ा साफ है, ना है और ना आएगी। कर्नाटक में फिर भी थोड़ा होप रहती है, बाकी में तो कुछ नहीं है इनका। Because those and these North Indians now we have to think about it कि यार ये साउथ इंडियंस को बेवकूफ़ तो ना, नॉर्मली शाणे ही होते हैं सबने। जो साउथ इंडियन दोस्त है, अभी ओलंपिक ये ये जो ओलंपिक बोल रहा हूँ, ओलंपियाड जो गो, गोल्ड जीता है अपना चेस में, दो जो आए हैं कहाँ से आए हैं, बहुत दिमाग लेके बैठे हैं, दिमाग तो है। मैं बाकियों को पुट डाउन नहीं कर रहा, मैं भी नॉर्थ इंडियन ही हूँ, लेकिन साउथ इंडिया की इज्जत होनी चाहिए कई चीज़ों में। तो चेक करो ना कि ऐसा क्या है कि ये इनको नहीं लाइक करते, कुछ तो होगा। क्या उनको पता है जो हमें नहीं पता है? क्योंकि क्या हम धर्म खतरे में लेके चलते रहेंगे? ये क्या हमारे डीएनए में इतने हज़ारों साल की गुलामी का इतना भय डरा हुआ है कि उस भय को इतना एक्सप्लॉइट किया जा रहा है डेमोक्रेटिक कंट्री में? शायद साउथ इंडिया में वो भय नहीं है क्योंकि वहाँ आक्रांता नहीं पहुँच पाए थे। तो वहाँ पे भी अभी आपने देख रहा है लड्डू, लड्डू पॉलिटिक्स, लड्डू में वहाँ कुछ निकला है, गजब है गजब। आप सारे देश के लड्डू चेक कर लो, सारे देश की दवाइयाँ चेक कर लो, सब जगह टेस्ट होना चाहिए, अच्छी बात है, मैं कौन सा मना कर रहा हूँ। सारे, सारी जगह लड्डू टेस्ट होने चाहिए ना, सारी जगह लड्डू टेस्ट करो, सारे मंदिरों के टेस्ट करो, एक को सेलेक्टिवली क्यों यूज़ कर रहे हो? सारी government should order and see what happens. बहुत बड़ी पॉलिटिक्स खेल आगे एक नॉर्थ और साउथ का बहुत बड़ा खेला होने वाला है आने वाले टाइम में। अगर वो वीडियो आप चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख देना, और वो उसका क्या लेना देना है, किस चीज़ से लेना देना है जो होने वाला है अगले एक दो साल में, उसको क्या बोलते हैं। उसका पहला वर्ड होता है डी से स्टार्ट होता है, ये भी बता रहा हूँ, और एल भी आता है उसके वर्ड में।
ठीक है, और वो बहुत अच्छा खेला होगा। अगर उस पर अगर आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर दिखेगा। और जब भी ऐसे comments आएँ किसी भी नेता के तो दबा के वीडियो शेयर करा करें और दबा के comments लिखा करें। सिर्फ वो डिजिटल मीडिया के अंदर, प्रिंट मीडिया में तो आ, पता नहीं चलता ना कि आ, कुछ आ गया। अब जैसे मैंने ये वाला है, अगर आप देखें तो जो मैं वीडियो पढ़ा था तो ये ये ऐसे है, ये ऐसे स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट है, तो इस स्टेट इस स्टेटमेंट इस स्टेटमेंट से पता नहीं चला ना कि देशवासियों को स्टेटमेंट अच्छी लगी खराब लगी, ये तो स्टेटमेंट है, फैक्ट है। लेकिन जब हम जैसे प्लेटफॉर्म बोलते हैं और आप बोल रहे हैं और मैं कुछ डिस्कशन कर रहा हूँ और आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखेंगे, फिर लाइक करेंगे, तो वीडियो को लाइक करेंगे, वो एक इंडिकेशन है कि देख कितने लोगों को पसंद है। कमेंट सेक्शन में लिखेंगे, बोलेंगे रियल लोग हैं, और फिर वीडियो को शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, तभी आवाज़ जनता की जाएगी। मैं जनता का रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूँ, ना बनना चाहता, मैं तो जनता ही हूँ। पर मैं ये कह रहा हूँ कि जनता सारे यूट्यूब पे नहीं आ सकती, आप लोग के पास बहुत और भी काम करने को होंगे, जनता पूरे टाइम नहीं हो सकती। तो ये हम कोई एमपी एमएलए का चुनाव लड़ने की ना इच्छुक हैं और ना मन है। हमें तो इनको नौकर को टाइट करना है, वी the Janata. And मैं ये कह, मैं ये कहना चाहता हूँ, आप में से भी मैं बोलना चाहता हूँ और मैं ये करना भी चाहूँगा, अगर आप चाहते हैं, एक और ऑफर है इस हफ्ते के एंड में या कुछ करूँगा। मैं चाहता हूँ हर इंसान अपना यूट्यूब चैनल खोले, वो हर अपनी अगर मतलब आवाज़ अपना जो भी उनको लगे time to time, दो मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, कोई भी मुद्दा है आप अपना रिकॉर्ड कर लो। वो अंदर से एक जनता की जो है ना वीडियो निकाल के बोल के भी कुछ निकल जाता है। अदरवाइज हम क्या होगा, we will start losing it as a country कि यार ना कोई बोल रहा है ना सुन रहा है तो सब ठीक ही होगा और एक्सेप्टेंस चला जाएगा, हो जाएगा। Let the videos be cut copy post paste only, या जो आपकी भावना है, दो मिनट बोलना है, भावे तीन बोलना है, पाँच बोलना है, अंग्रेजी में बोलना है, हिंदी में बोलना है, रीजनल लैंग्वेज में बोलना है, अटक अटक के बोलना है, पढ़कर बोलना है, देखकर बोलना है, टेलीप्रॉम्प्टर जैसे बोलना है बोलो। अब जैसे मेरे जैसे तो बोल देते भी, अब एक्सपीरियंस हो गया, तीन हज़ार वीडियो बन चुके हैं अलग चैनलों पे, तो एक्सपीरियंस हो जाता है, तो बोला जाता है। पर उसमें प्रोनाउंसिएशन गलत होती है, मेरी भी गलत होती है। मैं ना मैं क्लेम करता मैं अंग्रेज, ना मैं कोई हिंदी का विद्वान, ना मेरी कोई कॉलोक्वियल लैंग्वेज पे पकड़, तो क्या हो गया, फिर भी कम्युनिकेट कर ही देते हैं ना, ठीक है ना। कोई मेरा बहुत बड़ा वो सेटअप, ना मेरी कोई ऐसी एडिटिंग शिक शिक शिक, इंसान जैसे नॉर्मल ड्राइंग रूम में बैठ के बात कर सकते हैं वैसी ही फीलिंग आती है, तो आप लोग भी कर सकते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप सब यूट्यूबर बने। उसके लिए अगर मुझे कोई आप लोगों को गाइडेंस करने के लिए कुछ वीडियो वो बनाना भी पड़ेगा, वेबिनार या कुछ ऐसा करना पड़ेगा तो मैं करने के होऊंगा। आप लोग ज़रूर कर, बने, सारे के सारे बने। एंड uh, हमें ये आवाज़ उठानी ही पड़ेगी, इसके पास हमारे पास कोई चॉइस नहीं है। अदरवाइज this ये नॉनसेंस है, ये परोसी जाएगी। जैसे ही परोसी जाए वहीं पे वहीं पे कुछ भी नहीं पसंद आया तो अगली बार मिनिस्टर कोई भी होगा ना, दस बार सोचेगा कि यार क्या इफेक्ट हो जाएगा, क्या हो जाएगा, फालतू में नहीं तो चुप। बाकी मिनिस्टर्स तो कई तो स्मार्ट हो चुके हैं, उनको अच्छी बात जो है वो पार्टी के अल, अलग लगेगी क्योंकि बात अच्छी है और ये कोई अच्छे काम कर नहीं रहे, ठीक है, तो वो चुप ही रहते हैं। तभी वो आपको लेबर मिनिस्टर मुंह खोलता नहीं दिखेगा, नहीं तो लेबर मिनिस्टर का काम नहीं था बोलना, डिफेंस मिनिस्टर का काम नहीं था खुल के बोलना। अगर भुवनेश्वर वाला केस में एक आर्मी ऑफिसर पिटा है, कुछ तो बोलना नहीं, बस निंदा, एक निंदा कर दी, निंदा, कुछ क्या बोलते हैं, निंदा होगी बस, देखेंगे। को बोल ही नहीं रहा, जो आपकी नौकरी और ड्यूटी है वो बोल नहीं रहे। निर्मला जी से भी रिक्वेस्ट है कि आप इन्फ्लेशन पे, जीएसटी पे और उन जो आपका कोर सब्जेक्ट्स हैं उस पर बोलें, क्योंकि ना तो आप इलेक्ट्रि इलेक्टेड नेता हैं जो बहुत पॉपुलर हैं जनता की, और ना ही डोमेन नॉलेज की एक्सपर्टीज़ है, तो ना यहाँ के ना यहाँ के, या तो stick to the finance only. जब फाइनेंस में जब वो कोयम्बतूर के बिजनेसमैन कुछ आपसे बोलते हैं तो वो ऐसे माफ़ी मांगनी पड़ती है, पता नहीं अब मेरा भी कोई वीडियो आ जाएगा इस माफ़ी मांगने का, मैं तो मैं डर तो लगता ही है, सॉरी ज़्यादा हीरो बन गया था माफ़ कर दें, डर लगता है भाई साहब, बिल्कुल डर लगता है। कहीं पे ये ज़बरदस्ती मत सोच लेना बहुत बहादुरी है, ये कोई बहादुरी बहादुरी नहीं है, कोई बहादुरी नहीं है, बस ऐसा है कि टिका नहीं जाता, बस कोई बहादुरी नहीं है। तो डोंट सेलिब्रेट माई बहादुरी, celebrate my clarity and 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 write in the comment section कि भैया तुम्हें इस टॉपिक पे क्या लगता है। हर आदमी के अंदर यूं आना चाहिए कि नहीं बोला तो जिया नहीं जाएगा, बोलकर क्या होगा मुझे नहीं पता, बोलकर डर तो लगता है, पर नहीं बोला तो भाई फिर रात को नींद नहीं आएगी, तो बोलना जरूरी है। जब इंसान इंडिया का हर सिटीजन इस लेवल पे आ जाएगा कि अगर मैं बोला नहीं सर के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, तो वो तो टुकड़े हो गए तो फिर तो बचे ही नहीं, तो इससे अच्छा बोल दो। अब बोल कर क्या होगा तो डर लगता है, वेट एंड वॉच होता है, लगता है कि नहीं नहीं डेमोक्रेसी है, अभी बोल सकते हैं, ठीक है, पर डर तो लगता है। तो आप लोगों का सहारा चाहिए ना, क्योंकि नंबर्स के अंदर सेफ्टी भी लगती है, ये भी बात है। जब वो लगे कि मैं अकेला ही बोल रहा हूँ तो मेरे को क्या अकेले ही परेशानी हो रही है, मेरे को कोई अकेले परेशानी थोड़ा हो रही है, मैं तो नौकरी करता नहीं, मैं तो जाता नहीं कहीं नौकरी करने की, मेरे को कोई रिपोर्ट भेजनी है मंडे को या सैटरडे को, या मेरा कोई कोई मेरे को टारगेट दे रहा है, मेरा तो ऐसा कोई काम नहीं है, तो मैं क्यों बोल रहा हूँ। तो इसीलिए हर आदमी को सोचना है कि ये नहीं सोचना कि मेरा काम नहीं है, ये देश मेरा है, इस देश में सब कुछ होता है मुझे कंसर्न करता है, मणिपुर भी मुझे कंसर्न करता है। तो आई होप आप लोग को ठीक लगा ये वीडियो, अच्छा लगा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। Thank you.